I V M.
भाई हम हिंदुस्तानियों को बतियाना बड़ा पसंद है। बंगाली में अड्डा, उड़िया में खोट्टी, कन्नड़ा में हरटे और Hindi में Puliyabaazi. इस कला के लिए हमारी हर भाषा में एक शब्द है।
तो Pranay और मैं तो अक्सर मिलकर Puliyabaazi करते ही रहते हैं। हमने सोचा कि आपको भी इसमें शामिल कर लिया जाए। तो आइए Pranay और Saurabh के साथ करते हैं Puliyabaazi. ये Pranay क्या हाल है?
बस Saurabh मजे में।
तो ये Pranay मैं सोच रहा था आज कुछ ऐसा डिस्कस करते हैं जो कि हम लोगों की ज़िंदगी वगैरह को रोज रोज टच करता है कि हम जो भी कुछ करते हैं उसमें कहीं ना कहीं हमारा सरकार से बहुत ज़्यादा लेना देना रहता है।
हम्म।
तो ये इतनी सरकारी संस्थाएँ इंडिया में इनका क्या किया जाए ये ये कैसे बेहतर हो सकती है? हम अक्सर कहते हैं ना हम जाते हैं जैसे आज की डेट में भी तुम ट्रेन में जाओ मैं बचपन से देख रहा हूँ बदबू तो आती है। ठीक है ऐसा कोई रेलवे स्टेशन देखा है जहाँ पे बदबू नहीं आती हो? ट्रेन का खाना देखा है जो कि मतलब मैंने सिर्फ़ पुराने लोगों से सुना है अरे पहले बहुत अच्छा होता था उसके बाद से वो कम ही अच्छा होता जा रहा है।
हम्म।
तो इस तरह से कुछ भी सरकारी चीज़ें होती हैं जो मिनिस्ट्री चला रही हो डायरेक्टली चाहे अगर वो टेलीकॉम कंपनी कॉर्पोरेटाइज भी है तो अभी बीएसएनएल को सत्तर हज़ार करोड़ देना पड़ गया है या फिर एयर इंडिया है वो हर कुछ सालों में कुछ और हज़ार करोड़ लेके चला जाता है। तो जहाँ या तो हम उनसे दुखी रहते हैं जैसे हमारी म्यूनसिपैलिटी हो गई सड़क टूटी होगी ये होगी तो और और अक्सर हम लोग बोलते रहेंगे हर चीज़ के लिए मतलब सड़क टूटी है इसके लिए प्रधानमंत्री क्या करेगा? मतलब हर चीज़ कोई एक लेवल पे थोड़ी होती है। तो इस चीजों का क्या उपाय है? मतलब सिर्फ़ हमारे ज़िंदगी में गाली देना रखा है या कुछ और कर सकते हैं?
हम्म, उपाय तो होना चाहिए।
<laughs> तो तो कैसे कुछ लोगों ने सोचा है इस बारे में और लोगों ने ये ये कुछ ऐसा ध्यान से इस बारे में कुछ स्ट्रेटेजीज बनाई हैं कोई अलग अलग थॉट प्रोसेस हैं क्या क्या कर सकते हैं?
हाँ। हाँ तो Saurabh कुछ सिद्धांत तो हैं। अब भारत में काम करेंगे या किस कंटेक्स्ट में काम करेंगे वो हमको थोड़ा और डिस्कस करना पड़ेगा बट कुछ कुछ सिद्धांत लोगों ने सोचे हैं और एक किताब है Banishing Bureaucracy उस किताब में कुछ ये सिद्धांत बताए गए हैं कि एक सरकारी संगठन को कैसे बनाया जाए, उसके क्या उद्देश्य होने चाहिए, क्या उद्देश्य सरकार को नहीं करने चाहिए, उसके ऊपर थोड़ी सोच हुई है, रिसर्च हुई है और इसके ऊपर वो हम लोग डिस्कस कर सकते हैं।
हम्म।
और इन प्रिंसिपल्स को थोड़ा अप्लाई भी किया गया है न्यूजीलैंड में और इंग्लैंड में और भारत में भी हम कुछ उदाहरण देखेंगे, वहाँ पर भी इसको अप्लाई किया गया है। तो इससे हम लोग इन सिद्धांतों को अगर हम थोड़ा समझे तो शायद हम सरकारी संस्थाओं को बेहतर कंस्ट्रक्ट कर सकेंगे, क्योंकि अक्सर क्या होता है, सरकार ऑलरेडी रहती है, सरकार बहुत बड़ी हो चुकी रहती है किसी भी क्षेत्र में, फिर हम लोग सोचते रहते हैं, तीन ही चीजें सोचते हैं हम लोग, ठीक है। एक तो निजीकरण हो, privatization, सरकार सब कुछ बेच दे।
हम्म। जो है सब बेच दो हाँ।
हाँ। दूसरा होता है सरकारीकरण लोग उसको राष्ट्रीयकरण बोलते हैं पर मैं तो उसको सरकारीकरण ही बोलूँगा कि सरकार प्रॉब्लम यह है कि सरकार कम है इस क्षेत्र में तो सरकार को सब कुछ ओन करना चाहिए और सरकार होगी तो वो सरकार ही गरीब से गरीब व्यक्ति तक पहुँच सकती है अगर सरकार नहीं होगी तो प्रॉब्लम।
ठीक।
तीसरा होता है devolution जिसे हस्तांतरण कहते हैं। तो लोग कहते हैं सरकार का सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि सब कुछ टॉप हैवी है सब कुछ दिल्ली से हो रहा है हाँ।
हम्म। सब दिल्ली में होता है। हम्म।
तो अगर हम लोग सब कुछ गाँव में करें या सब कुछ सब कुछ हम लोग शहरी तौर पर करें तो सरकार का परफॉर्मेंस बहुत बेहतर होगा।
हम्म।
तो ये तीन टाइप के नैरेटिव्स हैं जो हम लोग जनरली सोचते हैं सरकार कैसे बेहतर परफॉर्म करे।
हम्म।
पर इस किताब में बोला है कि इन तीनों के बियॉन्ड जाकर भी हम लोग हाँ तो ये इंटरेस्टिंग चीज़ है।
हम कुछ और कर सकते हैं। हाँ ये तो बहुत अच्छी बात है। तो इसमें इसमें मैं शुरू करते ही जो है क्योंकि तुमने privatization वगैरह की बात करी तो एक तो बहुत क्रिटिसिज्म रहता है और आजकल अभी मैं कल परसों में देख रहा था कि काफ़ी लेफ़्ट पार्टीज़ ने स्पेशली धरना वरना दिया हुआ था पार्लियामेंट में कि भाई privatization की बात भी क्यों हो रही है। और ये गवर्नमेंट ने थोड़ा हाफ़ हार्टेड privatization पिछले चार पाँच साल से बातें बहुत करी, किया तो नहीं, लेकिन एटलीस्ट बात बार बार करते रहते हैं। इनफैक्ट मोदी जी जब ट्वेंटी, इस बार तो उन्होंने कुछ बोला ही नहीं इस इलेक्शन में।
हाँ।
ट्वेंटी फोर्टीन में तो बोलने आए थे, बोल, उनका बहुत बड़ा नारा था कि भाई government has no business to be in in business.
हाँ और maximum governance minimum government हाँ।
Minimum government ये सब उन्होंने काफ़ी कुछ कहा था। तो इसको लेकर के मैं, मेरे को बहुत अच्छे स्टैटिस्टिक्स मिले। ये अतानु दे हैं, थोड़े राइट विंग थिंकर हैं, लिबरल भी हैं।
हम्म।
तो उन्होंने उन्होंने बहुत अच्छा स्टैटिस्टिक दिया कि भाई उन्नीस सौ इक्यावन में तुम बताओ कितने पीएसयू होंगे इंडिया में, गेस कर सकते हो?
उन्नीस सौ इक्यावन में
और जवाहरलाल नेहरू था उस समय तो मतलब क्या कहते हैं कितने पीएसयूज होंगे, कितनी पब्लिक सेक्टर यूनिट?
पंद्रह पंद्रह बीस
हाँ, सेंट्रल दिल्ली वाली, स्टेट वाली छोड़ दो, पाँच।
बीस पाँच ओके हाँ।
ठीक है, सिर्फ़ पाँच थे,
हाँ तो नहीं आज़ादी आज़ाद हुए होंगे तो शायद नहीं बनाए होंगे ज़्यादा हाँ।
बहुत कम। हाँ ठीक बात है।
हम्म
अच्छा उसके बाद 25 साल बाद, ठीक है, नेहरू इंदिरा गांधी दोनों जिनको खूब गाली वाली मिलती है, 25 साल में उन्होंने कितने बनाए होंगे?
हम्म।
छिहत्तर तक।
पाँच सौ।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा ऐसा हमको लगता है कि उन्होंने तो 500 बना दिए होंगे, लेकिन कुल मिला के 155 यानी 150 और बनाए थे।
हाँ। ठीक है हम्म।
ठीक है, 25 साल में 150। उसके बाद में उन्नीस सौ चौरासी तक कितने होंगे? छिहत्तर से चौरासी, सिर्फ़ आठ साल।
हम्म।
आठ साल में के बीच में जनता गवर्नमेंट भी आई थी। ठीक है, तो आ,
दो सौ एक सौ पचपन से दो सौ हो गए होंगे।
हाँ 220, ठीक है, हाँ गुड गेस।
अच्छा हम्म हम्म।
उसके बाद तीस साल 220 से उन्नीस सौ चौरासी से 1914 तक तीस साल कितने बने और?
हम्म। हाँ। ये तो कम होने चाहिए होंगे क्योंकि हम लोग लिबरलाइजेशन हो गया तो
बीच में हाँ बताओ कितने नेट इंक्रीज?
आ, हम सौ हो गए होंगे।
नहीं 290 70 और बढ़ गए।
बढ़ गए।
हाँ कम तो इंडिया में कुछ नहीं होता है लेकिन रेट ऑफ़ इंक्रीज देखो कम हो गया ठीक है लगभग साल के दो टाइप्स हाँ तो साल के दो बन रहे थे उन्नीस सौ चौरासी से लेके 1914 तक।
ये नहीं बात ठीक है। हाँ। हम्म।
अब बताओ उन्नीस सौ दो हजार दो हजार चौदह तक अब बताओ 2014 से 2018 तक कितने बने होंगे?
हम्म।
चार साल में।
दस।
पचास।
पचास नए पीएसयू ये ये तो सच में चौंकाने वाली खबर है क्योंकि कौन से बने हैं ये पचास?
पचास। पचास भी। हाँ? हाँ तो मुझे लगता है काफ़ी ये खूब खूब कॉर्पोरेशंस वगैरह बन, बनती रहती हैं कोई क्या कहते हैं शायद इवन भीम आया है ना अभी जैसे भीम यूपीआई टाइप होगा इसी तरह से कुछ भी नया होता है तो हम एक नई कॉर्पोरेशन वगैरह बना देते हैं।
हम्म।
आजकल थोड़ा सा गवर्नमेंट में एक ये भी है कि मिनिस्ट्री काम करे उसकी जगह उसकी कंपनी तो बना देते हैं तो शायद ये भी एक थॉट प्रोसेस होता है।
हम्म। हाँ और एक ये स्पेशल पर्पस व्हीकल भी बनाते हैं ना किसी किसी क्षेत्र में जैसे रोड रोड कंस्ट्रक्शन के लिए एक शायद वो भी इसमें हम्म।
हाँ वो भी इसमें शामिल हो सकते हैं तो हाँ तो लेकिन फिर भी चार साल में पचास जो है तो इससे लगता है कि काम भी शायद सरकार ने काफ़ी सारे किए होंगे, लेकिन सारे काम सरकार ने government being in the business वाले तरह से ये काम किए हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये यही एक तरीका है क्या? तो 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 ये बुक क्या बोलती है Pranay? क्या जब गवर्नमेंट को कुछ काम करना होता है या गवर्नमेंट की जो संस्थाएँ होती हैं वो किस तरीके की होती है और गवर्नमेंट कैसे काम करवा सकती है? क्या यही एक तरीका है? हम कंपनियों पे कंपनियाँ बनाए जाएँ नई नई सरकार की, फिर आज की डेट में हर चीज़ का रीजन तो ठीक लगता है, लेकिन पचास साल बाद क्या इन सत्तर में से कोई चार भी अगर ऐसी हमको धराशायी करें जहाँ पे हमको पचास पचास हज़ार करोड़ खर्च करना पड़ रहा है तो उसके बीच तो हम अभी बो रहे हैं ना।
हाँ बिल्कुल। तो पहले तो एक बात कि ये जो हम लोग नंबर डिस्कस कर रहे थे ये सिर्फ़ केंद्र सरकार का था और स्टेट गवर्नमेंट भी कई पीएसयू रन कर दिया।
हाँ हाँ हाँ।
जैसे मैंने देखा सीएजी रिपोर्ट में था कर्नाटका गवर्नमेंट खुद चौरासी पीएसयू रन करती है।
हाँ बिल्कुल। यहाँ मैसूर सैंडल सोप है ना?
हाँ तो अभी भी उसका चल रहा है कि बेचना है वगैरह तो साबुन <laughs> हाँ तो मतलब पीएसयू की संख्या तो बहुत ज़्यादा होगी।
हाँ हाँ। मतलब गवर्नमेंट को साबुन क्यों बनाना चाहिए? हम्म।
पर सौरभ मैं आपको थोड़ा कॉन्ट्ररी पॉइंट देता हूँ इसमें।
हम्म।
एक्चुअली अगर सरकार कंपनियाँ बना रही है तो वो तो भी एक बेहतर स्टेप है क्योंकि सरकार कंपनी बनाने की बजाय भी इन, इन सेक्टर्स में इन्वॉल्व हो सकती है।
हम्म। हाँ जैसे भारतीय रेल वहाँ पे तो कंपनी भी नहीं है मिनिस्ट्री खुद रेलवे चलाती है उनको पता भी नहीं कि उनको उनको कोई अपनी जैसे एटलीस्ट जो कोई कंपनी हो और खासकर अगर पब्लिकली लिस्टेड हो तो उनको अपने सारे बही खाता ठीक से डालना पड़ता है, अकाउंटिंग प्रैक्टिसेस फॉलो करनी पड़ती हैं।
हाँ।
रेलवे में तो मैंने सुना है कि इवन उनकी बैलेंस शीट भी नहीं है ठीक से।
हाँ और वो क्योंकि पूरी सरकार वैसे भी कैश अकाउंटिंग पे चलती है तो उनका आ, मतलब एसेट्स क्या होंगे वो सब भी काउंट नहीं करते वो लोग है ना?
हाँ। हम्म।
तो तो सबसे पहला स्टेप तो एक्चुअली मुझे नहीं लगता कि ये पूरी तरीके से नकारात्मक है। देखना पड़ेगा कि कौन सी कंपनियाँ बनी है।
हम्म।
तो आमतौर पे ये किताब कहती है कि सरकारी संगठन चार टाइप के फ़ंक्शन कर सकते हैं।
अच्छा।
अब आप देखेंगे कोई भी संगठन एक्चुअली एक से ज़्यादा कर रहा है आज की डेट में, पर ब्रॉडली हम देखें तो चार टाइप के होते हैं। एक सबसे पहले होता है जो हम लोग कह सकते हैं नीति टाइप का ऑर्गेनाइजेशन, जिसका मेन फ़ंक्शन होता है किसी भी सेक्टर में नीतियाँ बनाना।
अच्छा।
ठीक है तो अब जैसे कोई भी मिनिस्ट्री देख लें आप, जैसे नई मिनिस्ट्री आई है, मिनिस्ट्री जल शक्ति मंत्रालय।
अच्छा।
अभी ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो पानी और स्वच्छता ये सबको मिला के कर रही है हाँ। तो ये नीति बनाएगी कि इस क्षेत्र में हमें क्या उद्देश्य पाना है, ठीक है।
हम्म।
तो ये पहले टाइप का ऑर्गेनाइजेशन हो गया।
या फिर इसी के साथ में जैसे आरबीआई हो गया, वो बैंकिंग सेक्टर में, वो भी हमने पहले एक बार एपिसोड में डिस्कस किया, बहुत कंफ्यूज्ड ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन एक उसका काम है नीति बनाना।
हाँ। हाँ हाँ।
या फिर सेबी हो गई, सेबी एटलीस्ट फोकस्ड ऑर्गेनाइजेशन है।
सेबी सेबी और आरबीआई एक्चुअली दूसरी टाइप के संस्था में आते हैं, जिस, जिसको मैं कहते हैं नियम संस्था हाँ।
अच्छा। हाँ, रेगुलेटर बनाने वाले।
ये पहला पॉलिसी ऑर्गेनाइजेशन था, दूसरा रेगुलेटरी ऑर्गेनाइजेशन।
अच्छा।
तो इनका मुख्य उद्देश्य रहता है कि रूल्स बनाए, नियम बनाए, नीतियाँ ना बनाए। नीतियाँ एक लेवल ऊपर हो गया।
अच्छा, ओके, तो समझना मैं इसको चाहूँ तो जैसे मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन और डीजीसीए में जो फर्क हो गया है ना, ministry of civil aviation policy बनाती है कि एविएशन की पॉलिसी क्या हो, पर डीजीसीए रूल्स बनाती है और देखती है कि इन चीज को हमको इम्प्लीमेंट और देखना कैसे है, रेगुलेटर का काम।
बिल्कुल, हाँ। हम्म, हाँ। बिल्कुल हाँ। तो नियम संस्थाओं में आ गए आपके रेगुलेटर्स, सेबी, आरबीआई, इस टाइप के, हाँ। तो ये दो संस्थाएँ हैं। फिर तीसरी संस्था होती है सेवा संस्था, लोक सेवा संस्था हम कह सकते हैं वैसे तो।
हम्म, हम्म,
जैसे अब एयर इंडिया हुई या भारतीय रेल जो आपको सर्विस दे रही है, ये सब तीसरी टाइप की संस्था हो गई है ना।
ठीक है।
और मैसूर सैंडल सोप आपको <laughs> ये तीसरी।
हाँ हाँ हाँ, वरना हम नहाएँगे कैसे?
और चौथी रहती है कंप्लायंस ऑर्गेनाइजेशन, मतलब अनुपालन। तो जैसे टैक्सेशन, टैक्स कलेक्ट करने वाली संस्था है, या फिर पुलिस, सबसे बेहतरीन एग्जांपल उसका यही है।
हम्म। ठीक।
तो अब ये चार टाइप की संस्थाएँ, अब हमको देखना पड़ेगा कि ये पचास में कितनी सेवा संस्थाएँ हुई हैं, कितनी अनुपालन या कितनी। अब प्रिंसिपल एक किताब में ये दिया गया है कि ज्यादातर रोल जो ये लोक सेवा वाली चीजें हैं, ये सरकार को करने की जरूरत नहीं है।
ठीक।
हाँ, ये हम लोग सरकार या तो कई लोगों को दे सकती है, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन को, और नियम नीतियाँ खुद बना सकती है। तो वो बता सकती है कि हाँ आप जैसे आप मान लीजिए हम लोग पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन पीडीएस चला रहे हैं।
बिल्कुल।
पीडीएस खुद सरकार चला रही है।
ठीक।
ज़रूरी है क्या सरकार को पीडीएस शॉप चलाना? ज़रूरी नहीं है।
बिल्कुल भी नहीं है। हाँ राशन की दुकान हर जगह खोल रखी है, अब अपना दुकान तो कोई भी खोल सकता है ना। सरकार बस बोल सकती है मैं चीजें आपको सस्ते में दे दूंगा या लोगों को पैसा दे दूंगा, जैसा आजकल कर रहे हैं अब हम।
हाँ और आप रेटिंग्स तय कर सकते हैं कि आपको इतने कीमत पर ही देना है या फिर इतने घंटे खोलना है शॉप, और अगर वो नहीं कर रहे हैं तो उनका फ्रेंचाइजी निकाल दिया जा सकता है।
हम्म। ठीक बात।
मतलब उनके पास कुछ मापदंड तय कर सकती है सरकार, और अगर प्राइवेट कंपनियां उसे नहीं मीट कर पा रही है तो उन्हें निकाल भी सकती है, है ना।
हम्म।
तो एक ये ब्रॉड प्रिंसिपल है कि सेवा की, लोक सेवा वाली संस्था है और या जनरली सेवा और कोई कर सकता है, ठीक है। कंप्लायंस जैसे हम लोग दे नहीं सकते लोगों को, कंप्लायंस काफी कुछ सरकार को ही करना पड़ेगा। तो अब पहली दो संस्थाएं जो थी, नीति और नियम, इन्हें जनरली बुक में कहा है स्टीयरिंग ऑर्गेनाइजेशन। मतलब ये तय करते हैं कि किसी क्षेत्र का भविष्य कैसा होना चाहिए, तो ये यह सवाल को का जवाब देते हैं।
ठीक।
और आप देखेंगे किसी भी क्षेत्र में इनकी जरूरत होगी, सरकार को ही ये तय पूरा करना पड़ेगा।
और सरकार या तो खुद करेगी या फिर सरकार के पास में वो इकबाल है कि वो लोगों को इकट्ठा करके बोल सकती है चलो तुम बोलो लेकिन मैं उस पर हाथ रख दूंगा कि ये तुमने जो बोला है वो वो करना चाहिए। क्योंकि अगर सिर्फ प्राइवेट लोग करते रहेंगे, आप बोल तो बहुत कुछ सकते हो पर फाइनली मान्यता किस चीज की होगी, तो सरकार की मान्यता तो रहती है।
हाँ।
तो या तो सरकार करेगी या सरकार उस चीज के ऊपर अपना हाथ रखेगी।
बिल्कुल। सो मान्यता भी रहेगी और जिम्मेदारी भी सरकार की रहेगी।
हाँ।
अब सरकार खुद काफी लोगों को इन्वॉल्व कर सकती है, पर जिम्मेदारी सरकार की है।
ठीक, बिल्कुल।
बोलते हैं ना हेड ऑन चॉपिंग ब्लॉक सरकार का ही है।
ठीक।
और आप कितना भी devolution कर लें, कितना भी privatization कर लें, ये काम में सरकार रहेगी ही रहेगी, है ना।
ठीक, और रहना भी चाहिए।
हाँ, रहना भी चाहिए, क्योंकि इक्विटी, इक्वालिटी, ये सब चीजें तो सरकार ही लाएगी।
हम्म।
तो ठीक है ये। और फिर जो दूसरे ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे लोक सेवा और कंप्लायंस, इनमें हम लोग देख सकते हैं कि ये तय, इनको रोइंग ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं।
हम्म।
ये तय करते हैं कि किसी भविष्य तक पहुंचने के लिए एक सेक्टर में हमें क्या करना चाहिए।
हम्म।
ये ये ऑर्गेनाइजेशन ये तय करते हैं कि हम लोग कैसे पहुंचते हैं उस आ, मकाम तक, है ना।
ठीक।
तो उन उनमें आप देखें तो कुछ फंक्शन हम लोग सरकार को करने की जरूरत नहीं है, है ना।
हम्म हम्म। और इसमें हम एग्जाम्पल अब देख भी सकते हैं, जैसे मतलब सबसे ज्यादा लोग बोलते भी हैं, जैसे जैसे टेलीकॉम का जो एग्जाम्पल है, जहां पे पहले सरकार ही बोलती थी कि ठीक है हमको भाई कम्युनिकेशन चाहिए देश में, फिर उन्होंने बोला कि अच्छा अब कम्युनिकेशन चाहिए तो अब हम बीएसएनएल बना देते हैं, एमटीएनएल बना देते हैं और करेंगे भी हम ही, हम ही बोलेंगे क्या करना है और फिर हम उसको करेंगे।
हम्म। हाँ।
लेकिन उसके बाद जब उन्होंने बोला कि ठीक है बोलेंगे हम लेकिन हम करने सबको देंगे, तो इमीडिएटली जो है हमने पूरे हिंदुस्तान में जहां पे पांच पांच सात सात साल की वेटिंग थी फोन लगने की, अभी बहुत सारे लोगों के पास दो से ज्यादा फोन है।
हाँ।
और एक्चुअली उसमें आते हैं बीएसएनएल पे। उसमें भी मुझे लगता है खुद बीएसएनएल बनना ही एक पॉजिटिव चीज़ थी। उसके पहले तो डिपार्टमेंट ऑफ़ टेलीकॉम तो इस किताब में बेसिकली पाँच स्ट्रेटेजी बताए गए हैं उन्होंने कैसे रिफॉर्म
अच्छा कि जहाँ पे भी हम हैं वहाँ से इम्प्रूवमेंट हम कैसे कर सकते किसी
हाँ किसी भी क्षेत्र में। तो आप कोई भी जैसे स्पेस ले लीजिए या आप ट्रैफ़िक पुलिस को देख रहे हैं इनको बेहतर परफॉर्म करवाना चाहते हैं तो आप कैसे सोचेंगे उस बारे में?
ठीक तो इसमें लेकिन एक जो तुमने पहली बात बोली ना उसको मैं थोड़ा चैलेंज भी करना चाहता हूँ।
ठीक है? हम्म।
जैसे तुमने पीडीएस का एग्जांपल दिया कि भाई राशन की दुकान भारत सरकार क्यों चलाती है? तो अब लेकिन अगर तुम देखो एक रीजन कुछ रीजंस भी थे कि शुरू शुरू में जो क्या कहते हैं दुकान चलाते थे खासकर गाँव वगैरह में यूजली एक गाँव में एक दुकान होती थी और वो बेसिकली जो दुकान चलाता था व्यक्ति वो उसके ऊपर काफ़ी पावर होता था उस जगह को एक्सप्लॉइट करने का। क्योंकि शहरों में तो ठीक है, बहुत दुकानें होती है, लेकिन जब गाँव में एक ही दुकान है, वही आदमी आपको क्रेडिट भी देगा, वही आदमी आपकी चीज़ें गिरवी रखेगा, वो आपको क्रेडिट क्या कहते हैं, डिसाइड कर सकता है कि आपको वो कितना क्रेडिट दे, नहीं दे, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। तो एक तरह से जिसको इकोनॉमिक्स में बोलते हैं, एक तरीके का मार्केट फेलियर है, उस आदमी के पास में वहाँ मोनोपोली है। तो उसके बजाय ठीक बात तो लोग तो उन्होंने ये कहा यार ये हमको तो और वो जो होता था कि भाई गाँव के बनिए की दुकान, वो बनिया जो है वहाँ का एक विलन टाइप कैरेक्टर बन जाता था। तो लेकिन उसका वो जो गुस्सा था तो जब भी लोगों को किसी भी प्राइवेट पार्टी से गुस्सा होता है तो उनको लगता है सरकार तुम आ जाओ। और शुरू में लोग ऐसा सोचते हैं और पता नहीं वो सोच सही है नहीं है, सरकार उस समय और क्या कर सकती थी, ये भी सोच सकते हैं हमको ये नहीं चाहिए तो सरकार बोल सकती थी कि ठीक है भाई हम जो है हम इन्वेस्ट करेंगे, कोई और भी दुकान खोले। करने के बहुत तरीके हैं, लेकिन जिस भी विजडम में सरकार ने बोला कि हम ही दुकान चलाएँगे, हम ही लाइसेंस देंगे, और खैर उसके बहुत नुकसान भी हुए। फाइनली जो वहाँ आदमी बैठता था दुकान में उसकी तो मोनोपोली थी ना, भले ही वो सरकारी आदमी था पर इंसान तो इंसान है, जिसके पास भी बहुत ज्यादा पावर आती है वो फायदे उठाता है। राशन की दुकान से चीजें ब्लैक में बिकती हैं और वगैरह वगैरह, बहुत सारी दिक्कतें होती हैं। आज की डेट में जब डायरेक्ट ट्रांसफर की बात हो रही है, वहाँ पे ये भी प्रॉब्लम हो रहा है कि कुछ लोगों को चीजें नहीं मिल पा रही है ना। तो ये चीज में तुम्हारा क्या मानना है, मतलब ये इतना ब्लैक एंड व्हाइट इशू भी नहीं है।
नहीं मुझे लगता है दो जवाब है मे, मेरे पास इसके लिए।
हम्म।
एक तो मुझे लगता है मापदंड तय करने से फिक्स किया जा सकता है ये ठीक है?
अच्छा।
तो ऐसा नहीं है कि मतलब जो आपने बोला वो सरकारी आदमी भी कर सकता है।
ठीक है।
आ, कि मतलब मैं यहाँ का दादा हूँ मैं नहीं दूँगा आप क्या कर सकते हो?
हाँ, अब मैं नहीं दूँगा। बिल्कुल।
और वो तो सरकार का ऐसा नहीं है कि वो सरकार का है तो वो दूध का दूल्हा हो गया है ना?
हाँ। ठीक बात।
तो एक तो तो मापदंड तो ठीक तय करने ही पड़ेंगे आपको।
हम्म।
दूसरी बात यह है कि वो जो पहले हुआ वो आज कंटिन्यू करने की ज़रूरत नहीं है।
है कि नहीं?
और ये सिर्फ़ भारत में ही नहीं मतलब कई देशों में ऐसे ही था कि सरकार बहुत कुछ चला रही थी।
हाँ। हम्म।
पर फिर उन्होंने ये पता किया कि ये ऑप्टिमल चीज़ नहीं है और हमें ये नहीं करना चाहिए। अब ब्रिटिश एयरवेज का ही उदाहरण देख लीजिए, ये सब मार्गरेट थैचर का जो थैचरिज्म बोलते हैं और उन्होंने भी काफ़ी कुछ चीज़ें इनमें से की थी कि सरकार को निकाल दिया जाए काफ़ी क्षेत्रों में।
ठीक बात।
तो आप देखिए आज ब्रिटिश एयरवेज दुनिया की बेहतरीन एयरलाइंस में से एक है।
हम्म।
पहले वो सरकार रन करती थी और वो मतलब कुछ नहीं था, उसका अस्तित्व नहीं था।
हाँ। हाँ। ठीक बात।
और जब सरकार ने सोचा कि हम क्यों कर रहे हैं, क्या फ़ायदा है हमको इसका, और उन्होंने एक प्राइवेट प्लेयर को दे दिया, अब काफ़ी बेहतर है वो, है ना।
हम्म हम्म। हम्म।
तो आ,
अब इसमें जैसे मान लो इंडियन पोस्ट का एग्जांपल लें, क्योंकि कम्युनिकेशन क्रिटिकल भी समझा जाता है और पुराने जमाने में समझा जाता था, तो पोस्टल सर्विस तो हर जगह गवर्नमेंट की रही है। हम्म, लेकिन अब कोरियर भी है। ये भी एक क्या कहते हैं एक एरिया है जहाँ पे आप सोच सकते हो कि प्राइवेटाइज किया जाए या सिर्फ़ प्राइवेट पार्टिसिपेशन अलाउ कर दिया जाए। पर सरकार तो एक एक शायद हम ये भी सोच सकते हैं कि बजाय ये सोचने की दुनिया कैसी हो, अभी तो ऐसी है, किसी भी वजह से हर सेक्टर में सरकार आ तो जाती, घुस जाती है, कोई भी वजह हो सकती है।
हम्म
लेकिन ये जो बुक है और ये जो सिद्धांत है ये है कि चलो जहाँ पे भी हम हैं वहां से हम आगे कैसे बढ़ सकते हैं।
हम्म।
ये ठीक मेरा समझ है?
हाँ और जो आप कह रहे थे ना इसके पहले कंटेस्टेशन ज़्यादा ज़रूरी है ओनरशिप की बजाय। हाँ हम लोग हमेशा सोचते हैं कि ये चीज़ सरकार ओन करती है, सरकार के बजट में आती है या नहीं, वो बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
पर एक्चुअली वो इतना ज़रूरी नहीं है। हमें यह देखना है कि इस किसी भी क्षेत्र में कंटेस्टेशन है कि नहीं, मतलब कई सारे प्लेयर इन्वॉल्व यही सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं या नहीं।
हम्म।
अगर हम लोग उनको अलाउ करेंगे तो आउटकम्स बेहतर होंगे। एक उदाहरण देता हूँ, जैसे हम बैंगलोर में बैंगलोर में ये अब बीएमटीसी है, बीएमटीसी चलाती है हमारा पब्लिक ट्रांसपोर्ट बसेस चलाती है। अब बीएमटीसी दूसरे किसी प्राइवेट प्लेयर्स को हम लाइसेंस सरकार देती नहीं है, वो उनका कुछ परमिट है, कॉन्ट्रैक्ट परमिट।
हम्म। हाँ, बीएमटीसी के पास में मोनोपोली है बेसिकली।
हाँ, तो बीएसएनएल मोनोपोली, अब ठीक है बीएसएनएल ओनरशिप आप बोलेंगे सौ प्रतिशत है, पर बीएसएनएल क्या वो उद्देश्य पूरा कर पा रही है जिसके लिए वो है, वो नहीं कर पा रही है। आज भी लोग कार खरीद रहे हैं क्योंकि सरकार का पब्लिक ट्रांसपोर्ट तो यहाँ का काफी खराब है, है ना।
खराब है। हम्म।
तो कंटेस्टेशन अगर हो, अगर सरकार सोच सके कि ठीक है कुछ रूट्स पे आप प्राइवेट प्लेयर्स भी रन कर पाए और कुछ रूट्स पे बीएमटीसी तो रन करेगी, तो उससे हम लोगों को बेहतर आउटकम्स मिलेंगे। तो इसी बात पर चर्चा जारी रखेंगे, पर अभी लेते हैं एक छोटा सा break.
Hey, everybody, welcome to another awesome week on the IVM Podcast Network. If you are not following us on social media, please make sure you do. We're IVM Podcast on Twitter, Facebook, and Instagram. I know that you guys are making fun of this promo on social media. Please continue to do so. That seems like, uh, you know, as long as you keep listening, I don't care if you make fun of it. I wanted to, again, just reiterate we're hiring at the best place in the world to work at. That's the IVM Podcast Network. We're looking for producers, content creators, audio engineers, developers, photographers, business people, all kinds of roles. Go check out our careers page, ivmpodcast.com slash careers. We're really happy to announce the second season of Marvel's Lost and Found, which premieres on the 23rd of July.
This season, Zen and Avanti cover issues like addiction, mental health in kids, grief, eating disorders, and more. There are a number of special guests that will be on the podcast. Catch new episodes every Tuesday. On Tech Careers in the News, Shiladitya is joined by Sridhar Rajgopalan. He's the MD of Digital and Interactive Platform at Accenture Technology. Also joining them is Maren Grace, the MD of Accenture Digital Delivery at Accenture Technology. They talk about extended reality, the interesting opportunities in this space, and a whole lot more. On Equity Sahi Hai, Anupam is joined by a very special guest, the co-founder of Motilal Oswal Group himself, Mr. Raamdeo Agrawal. He talks about his fascinating journey from being a farmer's son to becoming an entrepreneur and a lot more. On Mr. and Mrs. Binge Watch, Janice and Anirudh are joined by their very first guest, Poorna Jagannathan. They talk about her recent casting in Big Little Lies and her experience working with Meryl Streep and Nicole Kidman. On What a Player, Mikhail is joined by Unni Nambudripad and Joel D'Souza to discuss and close the ICC Cricket World Cup 2019 and Wimbledon. On Not Just Dhansak, Person talks to culture and food writer Meher Mirza about the importance of articulating food stories rather than recipes. On Advertising is Dead, Varun is joined by Gaurav Lulla, co-founder of Loose Cannons Content Studio. They talk about the importance of brand communication and their mutual admiration for the brand Nike. On the Pragati podcast, economist Anupam Manu returns to discuss how dollar bonds would affect the Indian economy. And with that, let's get you on with your show.
तो ये बताओ जरा किताब में जो आप तुम स्टेप्स बताने वाले थे तो ठीक है जहाँ पे भी तो जैसा मैं बोलता हूँ ठीक है बाल की खाल वाल क्या होता नहीं जो भी जिस भी रीजन से सरकार किसी किसी एरियाज में तो है ही तो वो जब है तो आगे क्या कर सकते हैं?
हाँ तो सबसे पहला एक स्ट्रेटजी है वो कहते हैं कोर स्ट्रेटजी। मतलब सबसे पहली तो बात है कि हर सरकारी संगठन बहुत सारे उद्देश्य पूरा करने की एक साथ कोशिश कर रहा है और सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो यही है।
अच्छा। अच्छा। हम्म।
तो आप देख लीजिए जैसे ट्रैफिक पुलिस। अब ट्रैफिक पुलिस का क्या उद्देश्य होना चाहिए? वो पुलिस है मतलब उनका उद्देश्य होना चाहिए अनुपालन कि लोग रूल फॉलो करें।
हम्म। बिल्कुल।
हाँ। पर लोग सर का आप अक्सर देखेंगे
कि आपने रेड लाइट तोड़ी तो फाइन लगा दो रॉन्ग वे में चल के आ रहे हो तो फाइन लगा दो कुछ भी दो।
हाँ फुटपाथ पे मत चलाओ मतलब बेसिक।
बिल्कुल।
पर अक्सर सर आप क्या देखते हैं पुलिस कर रही है? वो मैनेज कर रही है ट्रैफिक सिग्नल मैनेज कर रही है आपके है ना?
हम्म।
और तो वो ट्रैफिक मैनेज करना क्यों है?
और और मैंने यहाँ एटलीस्ट बैंगलोर में देखा मेरे ख्याल से बाकी जगह भी ट्रैफिक पुलिस को ऑलमोस्ट लगता है कि ट्रैफिक चलते रहना मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो वो आकर के गड्ढे भी भरवाते हैं बेचारे और, और मतलब बहुत मेहनत करते हैं पुलिस वाले।
बिल्कुल हाँ।
गाड़ी वाड़ी खराब हो जाती है उसको धक्का वक्का भी लगाते हैं कि जाम ना हो जाए। तो उनको लगता है कि उनका सबसे बड़ा काम है जाम ना लग जाए और दूसरा उनको काफी प्रेशर रहता है रेवेन्यू कलेक्शन का।
हाँ।
तो वो फिर सब हेलमेट वालों को पकड़ते रहते हैं या फिर जीएसटी की चेकिंग करते रहते हैं जाकर के कि तुम्हारे पास में तुम वो ई वे बिल नंबर लेके चल रहे हो कि नहीं, और जो भी उनको घूस बनानी होती है या फाइन काटने होते हैं, दोनों के टारगेट होते हैं तो दोनों पूरे कर रहे होते हैं, पर्चियां भी काट रहे होते हैं, बिना पर्ची के भी पैसे बना रहे होते हैं।
हाँ।
तो लेकिन इसमें अगर देखा जाए तो जो एक्चुअल ट्रैफिक वाले रूल्स हैं उन पे उनको इतना मतलब नहीं होता है कि रॉन्ग वे पे आ रहे हो आने दो, लेकिन हेलमेट वाले में बैठ करके खूब सारे पकड़ सकता हूँ तो इनको पकड़ लूं पहले।
हाँ। हाँ हाँ। तो आप देखेंगे एक्चुअली ट्रैफिक पुलिस हमारी परिभाषा में दो फंक्शन कर रही है।
एक तो अनुपालन जो उन्हें करना चाहिए, ठीक है, पर दूसरा वो कर रही है एक सेवा प्रदान कर रही है आपको कि आप एक जगह से दूसरी जगह ठीक टाइम पे पहुँच जाए, है ना?
हम्म। वे पहुँच जाए। हम्म हम्म।
मतलब वो तो सर्विस है, ट्रैफ़िक मैनेजमेंट।
ट्रैफ़िक मैनेजमेंट हाँ।
अब आप देखेंगे एक बेसिक संस्था भी दो चीज़ें कर, और ये दोनों काफ़ी ऑपोजिट है। मतलब आप अगर ट्रैफ़िक मैनेजमेंट करना चाहते हैं तो आप बोलेंगे रॉन्ग साइड से भी चले जाए यार, आपको हाँ, जाम तो मत कर, है ना?
हाँ हाँ कम से कम जाम तो मत कर चल हाँ।
तो ये दो एक्चुअली काफ़ी टाइम पे अपोज करते हैं।
हम्म।
तो अगर हम ऐसी संगठन बनाए सरकार की जो ये दो अपोजिट चीज़ें कर रही है, तो एक भी उद्देश्य पूरा नहीं कर पाएगी।
ठीक।
तो एक प्रिंसिपल यह है कि आप सरकारी संगठन को थोड़े कम उद्देश्य दे और उनको बोल दे कि आप यही उद्देश्य का पालन।
हम्म।
तो इस उदाहरण में आप ऐसा कर सकते हैं कि ट्रैफ़िक मैनेजमेंट के लिए कोई और संस्था आ सकती है।
हम्म।
मैं तो कहूँगा शायद सरकार को करना भी चाहिए कि नहीं, वो सोचना चाहिए। अब है ट्रैफ़िक जाम तो है भाई, सरकार को एक्चुअली पब्लिक ट्रांसपोर्ट बढ़ाना चाहिए या जो कुछ भी है, बट
हम्म। हम्म हम्म। हाँ पर ठीक है तो उस तरह से कोई ट्रैफ़िक प्लानिंग ऑर्गेनाइजेशन शायद रखनी पड़ेगी।
हाँ।
तो जो भी एक तरीके की मतलब एक तरीके की सिटी मैनेजमेंट सर्विस है तो शायद ये म्युनिसिपल म्युनिसिपैलिटी के पास होना चाहिए कि भाई लोग एक जगह से दूसरी जगह टाइम पे जा सके तो एक सिटी का एक सर्विस है ना।
बिल्कुल हम्म। हाँ तो ये एक को, कोर मुद्दा है कि सबसे पहले हम सोचे कि इस संगठन का उद्देश्य क्या है।
हम्म।
और हम अक्सर देखेंगे एक सर, संगठन कई उद्देश्य कर रही है। आरबीआई का तो हम लोगों ने एक एपिसोड भी किया था, आप दस चीज़ें कर रही है, कैसे एक संस्था कर सकती है?
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आरबीआई एक्चुअली दस संस्थाएँ हैं, है ना? तो सबसे पहले हम लोगों को इनको फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट करना है और उनको अपने उद्देश्य को का पालन करने की ज़रूरत।
बिल्कुल।
अब लोग अक्सर कहते हैं इसकी वजह से अरे सरकार और बढ़ जाएगी, सरकार में और पैसा डालना पड़ेगा और फिर ये सब लोग एक दूसरे से झगड़ने लगेंगे, ये अक्सर कहते हैं।
हम्म।
पर इस किताब में कहा गया है कि ऐसा एक्चुअली नहीं होता, उससे आपको जो आउटकम्स मिलेंगे वो बेहतर होंगे बजाय इसके कि आप एक ही संस्था से दस चीजें करना चाहते हो।
अच्छा। ठीक ठीक।
ठीक है, तो ये एक हुआ। कोर स्ट्रेटजी में एक और जैसे इसके अब कई तकनीक होते हैं ये चीज करने के। तो सबसे पहले तो यही सरकार पूछे कि ये उद्देश्य को हमें करना भी चाहिए कि नहीं, और अगर नहीं करना चाहिए तो हम लोग क्या इसे प्राइवेटाइज कर सकते हैं या और कोई कर सकता है, ये सवाल पूछे।
हम्म।
अगर सरकार डिसाइड कर दे कि हाँ मुझे करना है, तो उनमें भी हम लोगों के पास ऑप्शन होता है, एक सरकार किस लेवल पर करे, या सरकार केंद्र लेवल पर करे या फिर लोकल लेवल पर करे।
अच्छा।
इस फिर तीसरा, अगर हमें कुछ लेजिस्लेशन या लॉज क्रिएट करने हैं तो उनमें हम लोग या कोई संस्था बनानी है तो सनसेट क्लॉज क्यों ना हो। तो जैसे कि हम लोगों को चाहिए, जैसे हमें वैक्सीनेशन करना है, आप मान लीजिए कुछ बना, तो हम लोग कोई एक संस्था बनाए जो इसका सिर्फ़ पाँच साल तक हम उसे फंडिंग करेंगे और उसके बाद वो बंद हो जाएगी।
हम्म। ठीक।
तो उससे भी हम लोग लिमिटेड रूप से फोकस कर रहे हैं एक चीज़ पे, बजाय इसके कि वो हमेशा के लिए चलती रहे।
ठीक है।
ठीक है? तो ये एक मेन स्ट्रेटजी हो गया कोर और ये सबसे ज़रूरी चीज़ है जो हम लोग किसी भी संस्था में नहीं कर अब जैसे देख लीजिए स्पेस अब हम बोलते हैं कि काफ़ी सक्सेसफुल है सरकार उस चीज़ में, है?
हम्म।
पर उसमें भी आप देखिए कि स्पेस में बहुत कुछ कर रहा है इसरो, है ना?
हम्म हम्म।
खुद खुद के लॉन्च व्हीकल्स हैं, खुद के सैटेलाइट तो है ही है, फिर दूसरे लोगों को सर्विस भी दे रहा है, अब दूसरे लोगों के सैटेलाइट भी तो
सैटेलाइट्स भी बनाता है। हम्म। हाँ। बिल्कुल। मॉनिटरिंग स्टेशंस भी खुद के हैं सैटेलाइट्स के, जो टेलीमेट्री वगैरह करता है।
हाँ।
बैटरी वैटरी भी खुद बना रहा है अपनी स्पेस सैटेलाइट्स वगैरह के लिए।
हाँ तो इसमें भी देखिए कुछ चीज़ें हैं जो दूसरे लोग भी कर सकते हैं, है ना?
बिल्कुल बिल्कुल।
तो तो ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है पूछना कि सरकार क्यों है इसमें और ये ऑर्गेनाइजेशन अगर बहुत सारे उद्देश्य कर रही है तो क्या हम इसे इंडिपेंडेंट फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन के तौर में डिवाइड कर सकते हैं कि नहीं?
ठीक है।
ठीक है? तो ये एक मुद्दा हो गया। दूसरी चीज़ अब आती है कंसिक्वेंस स्ट्रेटजी उसमें बोलते हैं। अब इसमें आ, आ जाता है हम लोग क्या सरकारी ऑर्गेनाइजेशन के हम इंसेंटिव बदल सकते हैं?
हम्म
हम्म? तो इसमें ही हम लोग अभी एग्जांपल देखते हैं जैसे इसमें एक्चुअली पहले कॉर्पोरेटाइजेशन के बारे में बात करना चाहता हूँ क्योंकि हम लोग पहले बीएसएनएल की हम लोग बात कर रहे थे। अब पहले बीएसएनएल के पहले क्या था? वो डीओटी था। डीओटी ही चलाती थी ये सब।
बिल्कुल डिप, हाँ डिपार्टमेंट ऑफ़ टेलीकॉम डायरेक्टली चलाता था।
हाँ फिर उसमें वही प्रॉब्लम था उसका तो फाइनेंशियल बॉटम लाइन भी नहीं था कॉर्पोरेट हाँ तो सबसे पहले एक मतलब थोड़ा वीक मेजर है बट वो है कॉर्पोरेटाइजेशन सरकार ओन करती है पर सरकार बोल रही है कि ठीक है आप एक अलग कंपनी हो आपका हर साल एक बजट स्टेटमेंट देना पड़ेगा आपको शेयर होल्डर्स को बताना पड़ेगा तो वो एक एक स्टेप है।
ठीक ठीक रेलवे मिनिस्ट्री टाइप हाल था। हम्म हम्म। करेक्ट। और लिस्ट कर दिया तो सरकार के अलावा एटलीस्ट पब्लिक की ओनरशिप तो है, पूरा privatization भी नहीं है, लेकिन उससे आपकी अकाउंटेबिलिटी तो बढ़ जाती है कि आप भाई नुकसान तो मत करो ज़्यादा।
हाँ। बिल्कुल। तो ये एक पहला स्टेप है है ना? कॉर्पोरेटाइजेशन तो पहला स्टेप है। दूसरा स्टेप जैसे हम लोग कंसिक्वेंसेस चेंज कर सकते हैं वो है अगर हम लोग आगे कंटेस्टेशन हो सरकारी कंपनियों के बीच ही तो हम लोग प्राइवेटाइज नहीं कर रहे हैं पर एक चीज़ को कई सरकारी कंपनियाँ दे रही है और एक दूसरे से कंपीट कर रही हैं और रिसोर्सेज के लिए। अब जैसे उदाहरण ले ऑयल मार्केटिंग कंपनियाँ अब भारत में एक नहीं है तीन है।
हम्म।
एलपीजी कंपनियाँ भी एक नहीं है तीन है। सब सरकार की द्वारा ओन्ड है पर फिर भी ये बेहतर है कि एक कंपनी नहीं है है ना?
ओन की है हाँ। करेक्ट।
तो उससे कंपटीशन रहती है कंपटीशन रहती है तो शायद कुछ तो इंसेंटिव है उनके बीच में कि बेहतर सर्विस
बिल्कुल। इवन इसमें मेरे को आई मीन तुमने एक बार पहले एग्जांपल दिया था एटलीस्ट अगर कंपनी नहीं भी है जैसे आरटीओज हैं तो ये बैंगलोर में पहली बार मैंने देखा था कि पहले तो ये होता था कि आप जिस एरिया में एड्रेस में रहते हो आपको उस अपने एड्रेस के आरटीओ में जाके गाड़ी रजिस्टर करानी होती थी।
तो अब आप वहाँ जाते थे तो वहाँ पे आपसे घूस मांगेगा, ये करेगा, हज़ार चीज़ें। तो बैंगलोर में मतलब कर्नाटक सरकार ने सिर्फ़ इतना सा चेंज किया कि आप किसी भी आरटीओ में जा सकते हो। तो सारे तो गवर्नमेंट इनफैक्ट डिपार्टमेंट है, कंपनियाँ भी नहीं है, लेकिन सिर्फ़ वो कंपटीशन कि आप किसी भी आरटीओ में जा सकते हो तो उससे घूस का दर कम हो गया।
हाँ।
<laughs> तो वो भी तो एक अच्छी चीज़ ही है और घूस कमी हो गई है इनफैक्ट बहुत ही रेगुलेटेड सिस्टम है। प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन में भी अगर यही सेम चीज़ कर दें तो और भी अच्छा हो जाए।
बिल्कुल हाँ तो हम लोगों ने ओनरशिप की तो बात ही नहीं की इसमें है ना?
बिल्कुल।
पर फिर भी हम लोग इंसेंटिव थोड़ा चेंज कर सकते हैं।
हाँ कंपटीशन बना दो सिर्फ़।
हाँ तो
तो उससे इतना इतना फ़र्क पड़ जाता है। तो इसमें जैसे ये ये मुझे उदाहरण रेलवे के लिए बहुत अच्छा लग रहा है जो तुमने दिया, क्योंकि रेलवे में अभी आई मीन रेलवे एक बहुत बड़ा सेक्टर है जहाँ पे हम रिफॉर्म की बात कर रहे हैं। गवर्नमेंट ने आते ही बहुत सालों से कर रहे हैं।
कई सालों से कर रहे
इनफैक्ट 2014 में विवेक देवरॉय कमेटी बनी थी, उसने बहुत हल्ला किया था और वो पहली बार था। एक फिर मोदी जी एक कहीं पे भाषण देने गए, वहाँ पे रेलवे यूनियन ने नारेबाजी की, उसके बाद में सब बंद हो गया।
बंद हाँ।
ठीक है? तो ये अब अब मुझे लगता है वहाँ पे भी अगर गवर्नमेंट थोड़ा सा धीरे धीरे करे, बोले कि ठीक है, हम प्राइवेटाइज नहीं करेंगे, हमको इंप्रूवमेंट करना है ना, रेलवे में ऑलरेडी जोन्स हैं, इतने सारे हैं, हर जोन को एक कंपनी बना दो और बोलो कि आप पूरे इंडिया में कहीं भी रेलवे चला सकते हो
हम्म हम्म
है ना? तो सारी की सारी गवर्नमेंट ओन्ड ही रहेंगी, लेकिन उनमें आपस में जो है कंपटीशन पॉसिबल हो जाएगा, कोई छह या सात रेलवेज हो जाएँगी इंडिया की, साउथ रेलवे, वेस्टर्न रेलवे वगैरह जितनी भी है, साउथ वेस्टर्न रेलवे और उन नॉर्दर्न रेलवे, उन सबको आपस में कम्पीट करने दो। या और जैसा तुमने बोला था उसमें हम सेग्रीगेशन भी कर सकते हैं, बोल सकते हैं कि पूरा का पूरा रेलवे का जो ट्रैक इंफ्रास्ट्रक्चर है वो अलग कम, अलग ऑर्गेनाइजेशन कंपनी में डाल दें, रेल ऊपर ट्रेन रन करना अलग कंपनी में डाल दें, स्टेशन अलग कंपनी में डाल दें, है ना?
हाँ। हाँ बिल्कुल। सो नीति नियम सेवा के लिए अलग अलग संस्था हो सकती है और सेवा के लिए तो मल्टीपल हो सकती है।
बिल्कुल। हाँ, क्योंकि सेवा में भी सब चीज एक एक ही ऑर्गेनाइजेशन कर रही है तो कैसे ठीक से करेगी।
हम्म।
तो स्टेशन चलाना अपने आप में एक मतलब हर बड़ा रेलवे स्टेशन ऑलमोस्ट एक शॉपिंग मॉल से भी ज्यादा अच्छे से रन करना चाहिए, इतना उनके पास में रियल एस्टेट है, वो तो पैसा बनाना चाहिए उनको, उनको सुंदर होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, पर वैसा है नहीं।
हम्म। रियल एस्टेट है और हाँ।
तो वो सोफिस्टिकेशन आएगा मुझे लगता है अगर वो, और फिर वो धीरे धीरे देख सकते हैं, रेलवे मत प्राइवेटाइज करो, स्टेशन को तो कर सकते हो, है ना, या फिर स्टेशन के अंदर की सर्विस को कर सकते हो, आप ओन करो, सिर्फ उसका अंदर का मैनेजमेंट दे दो और हर दो साल में नए आदमी को देते रहो, जैसे ठेका देते हैं।
हाँ। हम्म।
तो ये बहुत अलग अलग तरीके हैं धीरे से चीज करने के, और ऐसा नहीं है कि आपको सब कुछ बेचने की जरूरत ही है। अगर सर्विस बढ़ गई, लोग तो इतना ही चाहते हैं ना फाइनली, मतलब जैसा माओ ने बोला है, मतलब चूहा पकड़ रही है बिल्ली, वो काली है या गोरी, किस क्या फर्क पड़ता है।
है ना?
हाँ हाँ बिल्कुल ओनरशिप इतनी ज़रूरी। और इसमें आपने बोला धीरे से करे उसके भी बारे में जैसे लोग अक्सर कहते हैं कि एयर इंडिया को अरे बेच दोगे तो उनके एम्प्लॉयज़ का क्या होगा?
हम्म।
पर ये मैनेज करना मुश्किल नहीं है। जैसे सरकार बोल सकती है कि ठीक है आज जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं मैं उनको सैलरी देता रहूँगा।
ठीक।
हाँ मैं और लोगों को नहीं लूँगा बट आप काम पे भी मत आओ ठीक है आपको सैलरी मिल रही है।
हाँ। हाँ।
वो फिर भी हम लोग बहुत ज़्यादा पैसा बचाएँगे बजाय इसके कि मैं पूरी एक एयरलाइन चलाऊं उनको सैलरी देने के लिए है ना?
ठीक।
तो ये मुश्किल नहीं है सरकार के लिए कुछ सौ करोड़ तो बहुत छोटा सा अमाउंट है सरकार के तौर पर है ना?
हाँ। हाँ, बजाय इसके कि हम सत्तर हज़ार करोड़ घुसाते रहे चीज़ों में।
हाँ।
हाँ।
तो आ, मतलब ये तो बहुत ही फॉल्स आर्ग्यूमेंट्स है मुझे लगता है जो अक्सर लोग कहते हैं अरे उनका क्या होगा?
हाँ उनका हम ध्यान रख सकते हैं।
ये हाँ और ये पहली बार नहीं है कि कोई सरकार कर रही है कई लोगों ने ये तरीके अपनाए हैं और किए जा सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। अब बैंकिंग privatization में वीआरएस वगैरह देकर लोगों ने किया ही था ना एयर इंडिया में भी वीआरएस अनाउंस की जा सकती है ऐसा क्या है?
बिल्कुल हाँ और वीआरएस में तो फ़ायदा ही होगा उनको बजाय इसके कि इतनी अनसर्टेनिटी के साथ रहे।
हम्म। बिल्कुल और ये ओवरऑल सेक्टर ग्रो कर रहा है मेरे ख्याल से तो एयर इंडिया के एम्प्लॉयज़ ऐसा तो नहीं है कि कोई काबिल नहीं है उन सबकी नौकरी लग जाएगी बट हो सकता है समय लगे क्योंकि पूरा सेक्टर भी तो ग्रो कर रहा कर ही रहा है ना इंडिया में। तो इंडिया जैसी कंट्री में मुझे लगता है अमीर कंट्रीज़ से ये चीज़ें आसान है करनी कई जगहों पे क्योंकि ग्रोइंग कंट्री है तो उसमें लोग एब्जॉर्ब हो जाते हैं।
हम्म।
अगर आप ऑलरेडी सैचुरेटेड हो डेवलपमेंट लेवल वगैरह में तो लोगों को अपने आप को रीस्किल करना पड़ता है नए सेक्टर वगैरह के लिए वो ज़्यादा मुश्किल की चीज़ है।
हाँ बिल्कुल।
हम्म।
ठीक है और अब तीसरी चीज़ आ जाते हैं ये थोड़ा जुड़ा हुआ है ये है कस्टमर स्ट्रेटजी। तो इसमें कैसा है कि सरकार को हम लोग सरकार को ये सोचना चाहिए सरकारी organisations को कि वो कस्टमर को क्या सर्विस दे रहे हैं और कस्टमर के प्रति उनका क्या रवैया है उसके बारे में।
हम्म। अच्छा। हम्म।
अब जैसे यूएस में एक चीज़ होती है कस्टमर चॉइस स्ट्रेटजी ये उनके एजुकेशन के प्राइमरी स्कूल्स के लिए लागू की गई है कि अगर किसी सरकारी प्राइमरी स्कूल में ज़्यादा लोग आ रहे हैं तो उस सरकारी स्कूल को सरकार की तरफ़ से ज़्यादा बजट मिलता है।
हम्म। ठीक है।
तो इससे फिर से इंसेंटिव चेंज होते हैं सरकारी स्कूल के, क्योंकि अगर मुझे ज़्यादा पैसा मिल रहा है, अगर मैं बेहतर लोगों को अट्रैक्ट कर सकूँ, ज़्यादा लोगों को अट्रैक्ट कर सकूँ तो वो उनका सर्विस प्रोविज़न भी बेहतर होता है है ना?
हम्म हम्म।
तो ये एक तरीका है।
हम्म ठीक। लेकिन इसका एक नुकसान भी हो सकता है कि भाई इसका ये मतलब है जो अच्छे स्कूल हैं वो अच्छे होते जाएँगे और जो अगर स्कूल पिछड़ गया उसका आप बजट भी कम करते जाओगे तो एक तो ऑलरेडी बेचारा गया गुजरा था तो वो और खराब हो जाएगा। और कुछ चीजें हैं जैसे एजुकेशन वगैरह उसमें तो हम चाहते हैं ना कि हर बच्चे को अच्छी एजुकेशन मिले तो ये ये चीज इसमें गड़बड़ नहीं करती है।
हाँ मुझे लगता है इसमें एक ये कस्टमर चॉइस वाले इशू में ये प्रॉब्लम है और आ, अमेरिका में भी इसके बारे में सोचा गया। तो ये एक तरीका है ना कस्टमर चॉइस। आप हमेशा कस्टमर चॉइस कर भी नहीं पाएँगे और करने की शायद ज़रूरत भी नहीं है। उससे लो एक और तकनीक है जैसे आ, सिर्फ़ स्टैंडर्ड सेट करना।
ठीक है।
मतलब आप बोले सरकार सरकार ये वादा करे कि ठीक है जैसे आपको खाता चाहिए, आपका रजिस्ट्री करना है फ्लैट का तो हम कोई कुछ भी चीज़ हो, अगर आप सारे डॉक्यूमेंट लेके आए तो हम लोग 24 घंटे में आपको दे देंगे, या 10 दिन या 15 दिन, जो भी हो। तो ये एक वादा करे कस्टमर की तरफ़ और फिर उसे निभाए, और अगर नहीं हो तो शायद सरकार फाइन करे या आपको कुछ उसका खामियाजा दे या जो भी हो।
हम्म।
वो एक और तरीका है जिससे कि आप कहते
ये ये वाला तरीका तो मैंने काफ़ी सुना है, अभी हमारी सारी सारी सरकारें पसंद करती हैं। जहाँ पे जो है जिसको कहते हैं ना एक राइट टू सर्विस या सर्विस डिलीवरी एक्ट वगैरह भी बना रही है कि जहाँ पे अलग अलग सर्विसेज़ के लिए टाइम फिक्स किया जा रहा है और ये जो जो भी ब्यूरोक्रेट बैठा होगा उसके ऊपर प्रेशर रहता है कि मैं इतने घंटे में अगर नहीं किया तो ऑटोमेटिकली अप्रूव हो जाएगा या फिर मुझे मुझसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मैंने क्यों अप्रूव नहीं किया।
हाँ।
क्योंकि ये अक्सर कॉमन तरीका होता है घूस खाने का या कुछ भी करने का कि भाई मैं फ़ाइल अटका दूँ।
बैठ जाओ उस पे।
हाँ तो मैं कुछ करूँगा ही नहीं और फिर जो आम आदमी है वो परेशान होकर बोलेगा फिर क्या लोगे इसको निकालने का। तो ये है कि भैया फ़ाइल अपने आप आपके हाथ से निकल जाएगी अगर आपने लिमिटेड टाइम में नहीं की। तो ये शायद ऑलरेडी पॉपुलर हो रहा है तरीका। पर मुझे तुम्हारा पहला वाला आइडिया भी वो स्कूल के लिए शायद जायज़ नहीं है, पर मैं बोलूँगा कि शायद और कुछ चीज़ों में मैं सोच सकता हूँ कि वहाँ पे जैसे बच्चों की एजुकेशन में मैं बोलूँगा कि नहीं, सब हर बच्चे के लिए आपको बजट देना चाहिए और ध्यान देना चाहिए कि बच्चे को एजुकेशन मिल रही है।
हम्म।
पर आप जैसे बीएसएनएल जैसी एग्जांपल है जो, उसमें आप ये सोच सकते थे कि भाई जो बीएसएनएल का बजट है फाइनली जो भी सरकार देती है या उसको, ठीक है, हमको ज़रूरत थी बीएसएनएल की शुरू में शुरू में कोई था नहीं, ये सेक्टर को सीड करना था। उसके बाद में आप देख सकते हो कि भाई आपका जो मार्केट शेयर होगा, मैं उसके हिसाब से आपका साइज़ लिमिट कर दूँगा।
हम्म।
तो आपको किसी एक दिन अचानक से नहीं बोलना पड़ेगा बीएसएनएल को कि अभी तू मर जा या खत्म हो जा या जो भी कर ले, और हो सकता है आप ये चाहते भी नहीं है। कम्युनिकेशन जैसा हमने पहले भी डिस्कस किया, सारे पोस्टल डिपार्टमेंट क्यों सरकार ने उनके, क्योंकि पहले पोस्ट ही थी।
हाँ।
आज की डेट में टेलीकॉम इंपॉर्टेंट कम्युनिकेशन चीज़ है, शायद सरकार चाहती है कि एक मेरे हाथ में भी रहे। हो सकता है मैं बॉर्डर एरियाज़ के जो सेल टावर हैं, वो मैं ओन करना चाहता हूँ। मैं नहीं देना चाहता किसी भी प्राइवेट पार्टी को। हो सकता है कि डिफेंस सेंटर्स के अंदर में जो कम्युनिकेशन हो रहा है, वो मैं ज़्यादा टाइटली कंट्रोल करना चाहता हूँ। तो कुछ लिमिटेड ऑब्जेक्टिव्स सरकार के पास हमेशा हो ही सकते हैं कम्युनिकेशन ओन करने के। और उसके लिए शायद आप रखना चाहते हो, लेकिन आप ये देख सकते हो कि भाई बीएसएनएल के पास अगर अभी सिर्फ़ दस परसेंट, पाँच परसेंट का मार्केट शेयर बना है तो उसको मैं क्या ग्रेजुअली कम करते जा सकता हूँ उसके हिसाब से।
हाँ तो आपने एक्चुअली कोर स्ट्रेटेजी का उपयोग किया यहाँ पे है ना?
अच्छा।
क्योंकि आपने बोला कि आपको सीमित उद्देश्य होने चाहिए बीएसएनएल के। आज की डेट में बीएसएनएल का, का क्या उद्देश्य है? क्यों है?
हाँ।
बीएसएनएल के सौ उद्देश्य है कि ठीक है उसको सब जगह सब सेक्टर में होना है और इतने कीमत पर प्रोवाइड करना है ये। पर अगर आपने जैसे बताया आपने थोड़ा सीमित कर दिया उद्देश्य। आपने बोला कि बीएसएनएल हमारे स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट जगह पे होना चाहिए या फिर सरकारी नेटवर्क सेफ़ होने चाहिए सिर्फ़ उसके लिए होना चाहिए। तो अगर हम थोड़ा सीमित कर दे उस उद्देश्य को तो फिर फोकस कर सकता है बीएसएनएल उस पर।
बिल्कुल बिल्कुल। और इनफैक्ट मैं ऐसा सोच सकता हूँ, अगर मैं इस तरह से कोर कोर तरह से सोचूं तो बीएसएनएल कल को ये सोच सकता है कि उसके लिए नेटवर्क मैं चलाऊं क्यों? मैं सिर्फ़ ये डिसाइड करूँगा कि बाकी लोग स्ट्रेटेजिक एरियाज़ में कैसे काम करें और मैं उनको मॉनिटर करूँगा। तो जितने भी सब लोग हैं मैं सबको आने दूँगा। क्योंकि अगर कल मान लो हम बोलें कि पीएमओ में सिर्फ़ बीएसएनएल चलना चाहिए तो फिर Narendra Modi ji hello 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 करते रहेंगे। <laughs> तो मतलब आप सर्विस अपने इंपॉर्टेंट लोगों की सर्विस खराब थोड़ी हो सकती है।
हाँ। हाँ हाँ।
आप चाहते हैं ना कि वो भी एयरटेल वोडाफोन जियो जो भी है जो भी नेटवर्क अच्छा चल रहा है वो यूज़ करे।
हाँ। हम्म,
है ना? सिर्फ़ अगर आप एक ही यूज़ करेंगे तो फिर कैसे सरकार की efficiency भी तो अच्छी होनी चाहिए। लेकिन आप ये बोल सकते हैं कि भाई जब भी जो टावर वहाँ आ रहा है उसका ऑडिट बीएसएनएल करेगी।
हाँ।
है ना? तो क्योंकि बीएसएनएल ओन कर सकती है या फिर बीएसएनएल एक एमवीएनओ बन सकती है कि भाई इंफ्रास्ट्रक्चर नीचे मुझे ओन करने की ज़रूरत नहीं है, पर मैं एक सिक्योरिटी की लेयर लगा दूँगा ऊपर।
हाँ।
जब भी मेरे जब भी स्ट्रेटेजिक लोग या जब भी सरकार का कोई भी व्यक्ति फ़ोन कोई भी कॉल करे पूरे इंडिया में, फिर आपको एक जगह लिमिट भी करने की ज़रूरत नहीं है। पूरे इंडिया में कोई भी कॉल इन पर्टिकुलर नंबर से स्टार्ट होते ही मैं उसको एक सिक्योर लेयर में डाल देता हूँ।
हाँ।
ऐसा सोचेगा, लेकिन आज नहीं, आज तो कोई भी नहीं सोच रहा ऐसा।
हाँ। बिल्कुल। और आ, अभी जो आपने कहा उदाहरण वो आपने बीएसएनएल को एक सेवा संस्थान की बजाय एक नियम संस्थान के रूप में बदल दिया है ना?
बिल्कुल।
तो आप ये सोच सकते हैं कि सरकार को नियम या नीति में तो रहना ही पड़ेगा बट बीएसएनएल फिर एक सर्विस ऑर्गेनाइजेशन नहीं रह जाए वो और कोई लोग कर सकते हैं।
हम्म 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 हम्म। ठीक। बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये सब चीज़ें हैं जिससे हम लोग बेहतर सोचें। और जनरली मुझे लगता है कि कई क्षेत्रों में एक सरकारी कंपनी का शायद प्रेजेंस है स्पेशली जैसे ये चीज़ें जो नेचुरल मोनोपोलीज हम लोग कहते हैं, जैसे अब पाइप लगाने हैं पानी के या फिर इलेक्ट्रिसिटी चलानी है डिस्ट्रीब्यूट अब कई कंपनियाँ तो नहीं लगा सकती ना पाइप नहीं तो हमारे रोड और खुद जाएँगे।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो उन चीज़ों में सरकार का प्रेजेंस तो रहेगा ही, पर फाइनली जब डिलीवर करना है वहाँ पे हम लोग कई कंपनी उसको दे सकते हैं।
हम्म हम्म। जैसे बिजली में तो कर ही रहे हाँ हाँ।
बिजली में हो रहा है हाँ।
खासकर जहाँ पे भी शायद एकदम फ़िज़िकल चीज़ नहीं है, क्योंकि आप बोल सकते हो कि जो बिजली का नेटवर्क है वो कॉमन है, लेकिन जो बिजली उसमें आ रही है वो किसी कोई भी व्यक्ति दे सकता है।
हाँ।
ये पहले पॉसिबल नहीं था, पर आज मॉडर्न इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ में तो ये सब पॉसिबल है कि आपको पैरेलल, लेकिन पानी में शायद ये पॉसिबल नहीं है। आ, पानी में, लेकिन पानी में आप बोल सकते हो उसमें भी कि आप बोल सकते हो पाइपें ही सिर्फ़ एक एक कंपनी ओन करे, लेकिन शायद जो ट्रीटमेंट है या क्या कहते हैं बाकी I don't know recycling plants हैं, शायद उस नेटवर्क में पानी सप्लाई बहुत लोग कर सकें।
हम्म। हाँ बिल्कुल हम्म।
ऐसा भी आप शायद कर सकते हैं। तो अगर इस तरह से जैसा ये framework है इसमें सोचोगे तो कुछ ऑल्टरनेट तो निकल आएँगे।
हाँ बिल्कुल। और इस हमें और सरकारी संस्थान अगर बन गए तो उससे डरने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
पर अगर वो वो उद्देश्य पूरा कर पा रहे नहीं उसके बारे में सोचने की ज़रूरत है।
जैसे हम सोच सकते हैं कि वाटर सप्लाई डिपार्टमेंट को पाइपें बिछाने की भी खुद ही ज़रूरत है क्या?
बिल्कुल हाँ।
वो उसके लिए वो एलएनटी को कॉन्ट्रैक्ट दे सकती है या किसी अच्छी इंजीनियरिंग कंपनी को, वो बस बोल सकती है भाई अच्छे बनने चाहिए।
हाँ।
ज़रूरी नहीं है कि मेरे ही एम्प्लॉय बिछाएँ। और वो जो हम देखते हैं सबसे ज़्यादा सड़कें में गड्ढे जो है वो पानी विभाग के ही लोग करते हैं क्योंकि कुदाल लेके आते हैं।
हाँ।
<laughs> ठीक है मतलब इतनी महँगी रोड बनाओ और वो कुदाल लेकर के आके उसको खोद देते हैं।
रोक दे। हाँ, बिल्कुल और जैसे टेंडर शोर हम लोग बेंगलोर में टेंडर शोर भी उसी का एक उदाहरण है ना।
हम्म।
टेंडर्स सरकार ने क्या किया कि अच्छे टेंडर्स बनाए।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब आ, स, काम तो प्राइवेट प्लेयर्स ही कर रहे हैं सरकार के पास इतने लोग नहीं है अब कि और रोड बन
हम्म। हम्म। और खैर वो अच्छा एग्जाम्पल है जहाँ सिटीजन्स ने हेल्प करी। सरकार को भी पता नहीं था टेंडर कैसे अच्छा बनाए। यहाँ पे सिटीजन पार्टिसिपेशन ने बेसिकली सरकार को बोला कि आप जो करते हो करो, पर टेंडर ये वाला यूज़ करो।
हाँ बिल्कुल तो आप नियम और नीतियाँ बेहतर बनाइए पर बाकी चीज़ें लोगों को करने दीजिए।
हम्म। हाँ तो ये मुझे टेंडर श्योर बहुत अच्छा एग्जाम्पल लगता है कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म का। ये नहीं कि सड़क खराब है मतलब लोगों ने मिल करके एक्चुअल अच्छा स्पेसिफिकेशन डॉक्यूमेंट बना के दिया सरकार को कि भाई आप ऐसी सड़क बनाओगे तो अच्छी चलेगी।
हम्म हम्म
और वो दिखता भी है बैंगलोर में, ये तो एक बहुत बड़ा फ़र्क है अलग बाकी सिटीज़ और बैंगलोर में बहुत कम सड़कें हैं, पर जो हैं वो उन अच्छी हैं।
हम्म। हाँ तो एक ये तीन स्ट्रेटजी हम लोगों ने डिस्कस की। दो और हैं, एक आखिरी तो कल्चर स्ट्रेटेजी है, वो थोड़ी बहुत ही वेग लगी मुझे इस किताब में भी।
हम्म?
तो वो कहता है कि कैसे लोगों का कल्चर और हैबिट्स चेंज किए जाएँ सरकार के अंदर ही।
अच्छा।
पर ये तो बहुत मुश्किल है, आपको भी पता है, कंपनी में भी चेंज करना बहुत मुश्किल है।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है वो थोड़ा कमज़ोर हिस्सा है इस किताब का, तो उसमें मैं नहीं जाऊँगा।
हम्म। हम्म।
उसके पहले एक और रहता है जिसमें वो बोलते हैं कंट्रोल के बारे में, कि सरकार में कंट्रोल कहाँ होना चाहिए किसी भी डिसीज़न का।
अच्छा।
तो आप देखेंगे कई बार सरकार में सब ज्यादातर चीजें ऊपर से बताई जाती है और नीचे लोगों के पास कंट्रोल नहीं रहता।
ठीक है।
तो कैसे उसको चेंज किया जाए उसके बारे में डिसाइड। तो इसमें भी कुछ तकनीक है। एक बहुत ही थोड़ी रेडिकल तकनीक जो है वो बोलते हैं कि कंट्रोल आपको सरकार के बाहर ले जाना चाहिए, और इसे कहते हैं कम्युनिटी गवर्नेंस।
हम्म। अच्छा।
तो उसमें जैसे उसका उदाहरण भारत में एक था सोशल ऑडिट।
हाँ।
तो जैसे एनआरईजीएस के लिए सोशल ऑडिट था कि एक महीने के बाद पूरी जो जो लोग वहाँ पर इन्वॉल्व थे, जनता एक साथ बैठेगी और सरकार के लोग होंगे और वो अपनी बात कह सकते हैं कि आपने सौ दिन का जो प्रॉमिस किया था आप काम देंगे वो दिया या नहीं?
वहाँ पे एक वो एक ओपन सभा में सब लोग हाथ खड़ा करके बोले मुझे मिला कि नहीं मिला।
बिल्कुल। हाँ।
ओह तो ये तो बड़ा ज़बरदस्त सोशल प्रेशर है।
हाँ तो ये सोशल ऑडिट शुरू हुआ है शायद पूरी तरीके से इफ़ेक्टिव नहीं है बट आंध्र प्रदेश में जैसे काफ़ी कुछ काम हुआ है इसके ऊपर।
हम्म हम्म। अच्छा।
तो ये एक तरीका है जहाँ पे आप कंट्रोल सरकार के बाहर से ले जा, बाहर ले जा रहे हैं।
हम्म।
तो ये थोड़ा एक रेडिकल तरीका है। बाकी और भी छोटी चीज़ें हैं, जैसे devolution जो हस्तांतरण बोलते हैं, वह भी एक थोड़ा कम कम, थोड़ा एक कमज़ोर तरीका है इसका ही, पर वह कह रहा है कि हम कुछ फ़ंक्शन सीधे केंद्र सरकार को करने की ज़रूरत ही नहीं है। कुछ स्टेट गवर्नमेंट कर सकती है।
बिल्कुल।
स्टेट गवर्नमेंट भी नहीं, लोकल गवर्नमेंट कर सकती है।
ठीक बात है।
तो ये चीज़ें भी आप सोच सकते हैं उसमें।
हम्म हम्म। जैसे फिर से अगर रेलवे का एग्जांपल लें तो मतलब एक सबसे आसान रिफॉर्म जो सरकार कर सकती है जिसमें ना कोई यूनियन बाजी बीच में ना कुछ, सिर्फ़ बोल दे कि स्टेट गवर्नमेंट्स भी रेलवे में अपनी रेलवे चला सकती हैं। पीएसयू ही खोलने दे। तो एक तो है कि भाई अपने आप को जोन वोन को प्राइवेट कॉर्पोरेटाइज करना वगैरह उसके लिए शायद फिर भी रेजिस्टेंस आए। लेकिन कोई नया पीएसयू खोलने के लिए कभी कोई हल्ला नहीं मचाता है।
हाँ।
ठीक है ये तो बढ़ बढ़ ही रही है सरकार से उससे सब खुश रहते हैं। तो भाई ठीक है अगर कर्नाटक गवर्नमेंट कर, कल को कर्नाटका गवर्नमेंट बोले कि मैं एक अपना रेलवे पीएसयू बनाना चाहती हूँ आज तो कॉन्स्टिट्यूशनली पॉसिबल नहीं है। लेकिन ये तो ब्रिटिश टाइम की चीज़ है जब वो लोग नहीं देना वो लोगों को था कि सेंट्रलाइज करके रखना है रेलवेज वगैरह को आज की डेट में क्या ज़रूरत है? और पुराने जमाने में हमारी स्टेट्स के पास इतना पैसा भी नहीं था।
हाँ।
अब तो जो है महाराष्ट्र बोल रहा है कि हम वन ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनने वाले हैं। हाँ तो और पूरे हिंदुस्तान की वन ट्रिलियन थी कुछ बीस साल पहले।
हाँ।
ठीक है तो जो जो पूरा हिंदुस्तान का जीडीपी था वो सिर्फ़ एक महाराष्ट्र का जीडीपी होने वाला है कुछ साल में।
हम्म।
तो महाराष्ट्र अपना रेलवे क्यों नहीं चला सकता?
हाँ बिल्कुल हाँ।
है ना?
हम्म।
तो शायद कुछ स्टेट नहीं चलाएँगे, शायद बिहार जैसे स्टेट नहीं चलाएगा, लेकिन कुछ स्टेट चलाएँगे। एटलीस्ट उसी से शायद महाराष्ट्र में ही कंपटीशन शुरू हो जाए। और एक चीज़ मैंने हिंदुस्तान में देखा है, कहीं भी कुछ होने लगता है और कुछ अच्छा होता है तो बाकी लोग बोलते हैं, मुझे भी चाहिए।
हाँ और कुछ बुरा होता है वो भी बोलते हैं मुझे भी चाहिए।
<laughs> वो भी है।
हाँ।
लेकिन देखा देखी कॉपी तो करते हैं मॉडल।
कॉपी हाँ।
तो कोई भी कुछ अच्छा मॉडल अगर कहीं बना सकते हैं तो ये एक बहुत आसान तरीका है सरकार को अगर एक चीज़ करनी है, उसको सिर्फ़ उठा करके रेलवेज को सेंट्रल लिस्ट से उठा के कॉन्करेंट लिस्ट में मैटर को डाल देना है।
हाँ इसका थोड़ा एक हटके एग्जांपल है ऐसे मेट्रो में थोड़ा अलग है इसमें क्योंकि सरकार क्या कर रही है कि ये जो बीएमआरसीएल है इनमें भागीदारी दोनों की है थोड़ा हिस्सा स्टेट का है थोड़ा तो ये ये भी एक अच्छा तरीका है।
अच्छा। हाँ हाँ। थोड़ा स्टेक सेंट्रल का रहता है, थोड़ा हाँ। ये भी अच्छा तरीका है, बिल्कुल बिल्कुल। तो वही मेट्रो में उन्होंने कर लिया और वो एक सक्सेस स्टोरी है। और मेट्रो में आप देख सकते हो, एक जगह मेट्रो लगा, अब बाकी जगह पे चाहे वो प्रॉफिटेबल हो या ना हो, हर सिटी को चाहिए, मुझे भी मेट्रो चाहिए।
हम्म।
और ओवरऑल शायद अच्छी चीज़ है। मेट्रो की वजह से हिंदुस्तान में टनलिंग बन होने लगी है। पहले हम लोग कभी टनलिंग नहीं करते थे, अब पहली बार इंडिया में इतनी सारी टनल बोरिंग मशीन्स आ गई हैं।
हम्म।
तो मतलब मुझे लगता है मैं जब भी यूरोप वूरोप में कभी भी देखा है तो उनकी टनलिंग देख के मैं हमेशा कायल रहता हूँ। ठीक है मतलब इवन पेरिस वेरिस में तो आप देखेंगे तो एयर स्ट्रिप के नीचे भी टनल होगी। हम यहाँ डरते रहते हैं कि अरे टनल कर दिया, यहाँ पानी निकल आएगा, ऊपर कमज़ोर है, ये है।
अच्छा। हाँ।
अरे क्या हर नदी के नीचे टनल होती है।
हाँ। हाँ।
वो इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में तो समुंदर के नीचे टनल है इतनी बड़ी।
हाँ बिल्कुल।
हाँ और हिंदुस्तान में आप देखो तो हमने तो वेस्टर्न घाट के थ्रू भी टनल नहीं बनाई है। वो पूरे हम हर पहाड़ी के ऊपर जाते हैं, फिर नीचे आते हैं।
हम्म हम्म।
ये पिछले 200 साल से लोग ऐसा नहीं कर रहे हैं दुनिया में।
हाँ।
पर पर मेट्रो की वजह से ऐसी सब चीज़ें शुरू होंगी मेरे ख्याल से हिंदुस्तान में भी आएँगी। तो मेट्रो बहुत अच्छा एग्ज़ाम्पल है। उसी तरह मुझे लगता है अगर रेलवे भी हो हिंदू, अब यहाँ पे कर्नाटका में खासकर, आप देखेंगे हिंदुस्तान का पूरा रेलवे मैप जो है, वो ब्रिटिश इंडिया के थ्रू जाता है। जो भी नॉन ब्रिटिश इंडिया था, वहाँ पे रेलवे डेंसिटी कम है।
हम्म। ओ ये मैंने नहीं सोचा था इस हम्म।
हाँ तो क्योंकि उस समय ब्रिटिशर्स को चाहिए था कि हमारी लाइन के थ्रू रहे, क्योंकि उनका मेन काम उन्होंने क्यों रेलवे बनाई थी कि आर्मी एक जगह से दूसरी जगह जल्दी पहुँच सके।
हम्म शायद इसीलिए मैसूर स्टेट में थोड़ा कमजोर है रेलवे नेटवर्क।
बिल्कुल, और इसीलिए तमिलनाडु में ज़्यादा है, मद्रास से सब कुछ जाता है क्योंकि मद्रास जो है ब्रिटिशर्स के लिए बड़ा सेक्शन था।
हाँ।
और हमने आज़ाद भारत में बहुत काम किया है, लेकिन नई लाइन कम बनाई, हम लाइनों को अपग्रेड बहुत किया। सारी लाइनें ब्रॉड गेज हो गई, सब इलेक्ट्रिफिकेशन बहुत काम हुआ है, लेकिन नई लाइनें उतनी नहीं हमने बनाई है। लेकिन शायद अगर स्टेट्स को दिया जाए तो स्टेट्स नई लाइनें बनाएँगी, आपस में कोऑपरेट करके नई लाइनें बनाएँगी। तो वो जो चीज़ है ना, वो और दिल्ली में बैठ के कुछ लोग नहीं सोच सकते कि कहाँ कहाँ नई चीज़ें चाहिए।
हाँ।
हर स्टेट की अपनी दिक्कत है, उनको चाहिए। यही मैं कर्नाटका में देखता हूँ, मैंगलोर बैंगलोर की जो लाइन है वो बनने में कितना जमाना लगा।
हाँ। और एक मैं लेवल नीचे आता हूँ कि स्टेट गवर्नमेंट्स भी ये नहीं कर पा रही है क्योंकि वो खुद काम करना चाहते हैं लोकल गवर्नमेंट का।
हाँ हाँ बिल्कुल।
तो लोग किसी ने बहुत अच्छा चीज कहा ना everyone wants decentralisation but up to their own level.
बिल्कुल बिल्कुल।
तो तो जैसे कि चीज ये भी है कि आ, हमारे सीएम ने जैसे दो तीन साल पहले उन्होंने दोड्डनेकुंडी में एक फ्लाईओवर था वो उन्होंने अपने बजट स्पीच में बोला था कि हम लोग बना रहे हैं।
हाँ प्लस स्टेट, इतनी बड़ी स्टेट का सीएम एक फ्लाईओवर के लिए क्या चिंता कर रहा है? ये म्युनिसिपैलिटी का काम होना चाहिए ना कि मैं ये फ्लाईओवर बना रहा हूँ कि नहीं बना रहा हूँ।
हाँ।
ये तो बात ठीक है।
तो हाँ तो सर स्टेट गवर्नमेंट को भी नहीं।
तो सी तो सीएम जो है वो मेयर बनना चाहता है बेसिकली <laughs> तो कैसे फिर काम होगा?
हाँ।
हम्म, हम्म, तो ये तो ये तो एक दिक्कत की बात है।
हाँ।
तो तो ये तो तो ये एक बैनिशिंग, तो ये जो बैनिशिंग ब्यूरोक्रेसी है, यही एक framework है इस टाइप का Pranay, या और भी कुछ तुमने देखा है?
नहीं मैंने ये देखा है सरकारी संगठन को कैसे रिफॉर्म किया जाए उसके लिए मैं तो यही पढ़ पाया हूँ अभी।
हम्म हम्म
पर बाकी सरकार को कैसे इम्प्रूव करना चाहिए उसके लिए और अलग ढांचे हैं फ्रेमवर्क्स हैं जो यूज किए जा सकते हैं।
हम्म हम्म। तो इसका सक्सेस स्टोरी और मतलब, और हिंदुस्तान में हमने अपॉर्चुनिटीज़ तो काफी डिस्कस करी, पर कोई सक्सेस स्टोरी भी ऐसी है इंडिया में जो हाईलाइट करना चाहोगे?
अ, भारत का तो पता नहीं, ये framework को एक्चुअली अप्लाई नहीं किया। मुझे तो लगता है ये framework इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज है भारत के लिए, और हर सेक्टर में देख लीजिए आप ये framework लगा के कुछ बेहतर समझ सकते हैं आप कैसे आप बेहतर।
हम्म। हम्म। और किसी भी स्टेट में, और हर और सबसे अच्छी चीज मुझे ये लगी कि हर चीज का आंसर privatization नहीं है, उसके बिना ही हम बहुत कुछ कर सकते हैं और बहुत इंप्रूवमेंट ला सकते
हाँ। हाँ, इस हर चीज का आंसर devolution भी नहीं है।
हैं। हम्म।
कुछ जैसे नीति नियम बेहतर होंगे अगर वो केंद्र सरकार ही करे, है ना।
बिल्कुल।
आपको हर चीज लोकल लेवल पे करे तो बहुत प्रॉब्लम होगा, है ना।
ठीक।
जैसे कंप्लायंस है, अब आप नहीं चाहते कि पुलिस, खुद पुलिस यहाँ पे जो पुलिस स्टेशन है वो खुद का नियम बनाए, प्रॉब्लम हो जाएगा।
हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
तो कुछ चीजें आपको सेंट्रलाइज करनी है, कुछ चीजें आपको डिसेंट्रलाइज करनी है, तो वो चीज भी है। तो किसी भी चीज का आंसर ना तो सरकारीकरण है, ना तो निजीकरण है, ना तो हस्तांतरण है। हर कंटेक्स्ट के और क्या फंक्शन है उसके तौर पे डिसाइड करना पड़ेगा।
हम्म, तो यहाँ पे अच्छी सी एक खूब सारे औजार दे दिए हैं, पर आप औजार हर जगह पे हथौड़ा मत लगाइए।
हाँ हाँ बिल्कुल, तो ये सही शब्द है।
हाँ, तो ये एक जो चीज मुझे समझ में आए।
ये किताब औजारों के बारे में और औजारों को आप कैसे प्रयोग करना चाहते हैं उसके लिए भारत में कई सारी अपॉर्चुनिटीज हैं।
हम्म।
बाहर देखे तो जैसे ये framework का न्यूजीलैंड में प्रयोग, वो किताब में लिखते हैं कि न्यूजीलैंड में इसका प्रयोग हुआ और सरकारें काफी बेहतर हो गई, काफी ऑर्गेनाइजेशन बेहतर हो गई। और यूके और थैचर के टाइम में क्यों क्या चीजें हुई उसका भी उदाहरण है। तो ये सक्सेस स्टोरीज है। मैंने ब्रिटिश एयरवेज की भी बात की, कई चीजें थी ना जो ब्रिटिश सरकार जिसमें थी, ऑयल में थी, ब्रिटिश पेट्रोलियम, ब्रिटिश ऑयल, काफी चीजें से सरकार इस दौर में निकल गई और उन्होंने अपने नई संस्थाएं भी बनाई जिनका उद्देश्य काफी लिमिटेड था।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म, हम्म। ठीक है, ये तो बहुत मजा आया Pranay, आज की डिस्कशन में बहुत कुछ सीखने को मिला। I hope हमारे श्रोताओं को भी सीखने को मिला होगा। तो अभी मैं अपने श्रोताओं को फिर से बोलना चाहता हूँ, अगर आपको Puliyabaazi पसंद है तो जिस भी Podcast ऐप पे आप सुनते हैं, चाहे आईट्यून्स हो, पॉकेट कास्ट हो या स्टिचर हो, आप जरूर हमको रेट कीजिए, रिव्यू कीजिए और ट्विटर पे या ईमेल पे हमसे संपर्क कीजिए। बहुत मजा आता है जब भी आप लोग हमको मैसेजेस भेजते हैं। तो thank you so much.
Thank you.
तो उम्मीद है आपको मजा आया। Puliyabaazi में शामिल होने के लिए हमसे मिले Puliyabaazi at gmail dot com या फिर एट Puliyabaazi ट्विटर पर। फिर मिलेंगे अगली Puliyabaazi।
Did you know that Parsis in Mumbai, instead of being left at the Tower of Silence after they die, are now cremated? And why? Because a cow fell sick in the early 1990s. Did you know that the smog in Delhi is caused by something that farmers in Punjab do and that there's no way to stop them? Did you know that there wasn't one gas tragedy in Bhopal, but three?
One of them was seen, but two were unseen. Did you know that many well-intentioned government policies hurt the people they're supposed to help? Why was demonetization a bad idea? How should GST have been implemented? Why are all our politicians so corrupt when not all of them are bad people? I'm Amit Varma, and in my weekly podcast, The Seen and the Unseen, I take a shot at answering all these questions and many more. I aim to go beyond the seen and show you the unseen effects of public policy and private action. I speak to experts on economics, political philosophy, cognitive neuroscience, and constitutional law so that the insights can blow not only my mind, but also yours. The Seen and the Unseen releases every Monday. So do check out the archives and follow the show at seenunseen.in. You can also subscribe to The Seen and the Unseen on whatever podcast app you happen to prefer.
Hello, everybody. We have a brand new daily podcast we're working on with Bloomberg Quint. All you need to know provides the top news on business, markets, and the economy so that you can stay ahead of the curve. Tune in every morning on BloombergQuint.com, the IVM podcast app, or wherever you get your podcast from.